नमस्कार, आज हम बात करेंगे स्टूडेंट हो या कोई और हो, आप भी अगर आपका Diary लिखने का हैबिट है, अगर आप Diary लिखते हो या बच्चों को Diary में एंट्री कैसे, Diary kaise likha jata hain, इस विषय पर बात करेंगे। Diary लिखना एक गुड हैबिट है। अगर आप स्टूडेंट हो या आप बिजनेसमैन हो या आप हाउसवाइफ हो या आप कोई भी हो, आपको Diary लिखना चाहिए। Diary में एंट्री कैसे करते हैं और कैसे लिखा जाता है, इस विषय पर आज हम आपको डिटेल में समझाएंगे। तो आप वीडियो को आगे तक देखिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। इस तरह से हम डेली एक नए नए टॉपिक्स पर वीडियो लाएंगे, आपको सिखाते रहेंगे। इसीलिए आप हमारे साथ जुड़े रहे। इसलिए क्या करना है, आपको बेल आइकन को दबा देना है ताकि जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँ आप तक नोटिफिकेशन जा पहुँचे। Diary Entry करने के लिए आप लोगों को क्या करना है, पहले आप जैसा मैं दिखा रहा हूँ डेट लिखना है आपको और बाद में टाइम लिखना है। Diary Entry करते वक्त पहले जो काम करना है आपको क्या करना है, डेट एंड टाइम लिखना है। किस तरह से लिखेंगे मैं लिख दूंगा, एक डेमो भी दे दूंगा, उस तरफ से आप लिख, आपको लिखना है। और बाद में आपको जो कुछ लिखना है, शेयर करना है, उस तरह से लिख सकते हैं। जैसे कि मैं आप लोगों को एक डेमो दिखा रहा हूँ, मैं दो तीन एंट्री करके दे रहा हूँ, आप लोग वहाँ से सीख सकते हैं। जैसे कि मैं स्टार्ट कर रहा हूँ, आपको जिससे भी बात करनी है आप ज़्यादातर Diary से ही बात करेंगे, तो इस तरह से आप लिख सकते हैं। Dear diary, my examination starts tomorrow and I am a little nervous. Tomorrow we have the English paper. Contents of the English textbooks are not that difficult. In fact, I find them easier than many other subjects, but I am scared of the mathematics paper. Mom says that mathematics is a very beautiful subject. She is so caring and always tries to encourage me. I love my mother. Alas, I am missing my sound sleep that I that I have always had. Okay, now I shall read a very beautiful poem of the English textbook and try to fall asleep with it. Good night.
बाद में आपका नाम लिखना है। इस तरह से अगर आप एंट्री करेंगे तो बहुत खूबसूरत होगा आपको जो कुछ लिखना है। जैसे कि मैं और एक दूसरे दिन का एक डेमो दे रहा हूँ, डे टू। आपको पहले डेट लिखना है, बाद में टाइम लिखना है। हो सके तो जो डे है उसका नाम लिख दीजिए, जैसे मैं इधर लिख रहा हूँ, और बाद में स्टार्ट कीजिए। Dear diary, shifting to a new city and a new school in the mid session had left me very unhappy. I badly missed my old school teachers and friends, but today my new classmates went out of their way to help me when I fell down the stairs in the school. They took me to the first aid room and even did my written work. It has been just one week, but I have started to feel comfortable already in the school. Good night. खुद का नाम लिख दीजिए। इस तरह से आपको जो कुछ लिखना हो, आप, मैं इधर थोड़ा थोड़ा सा लिख रहा हूँ, आप चाहे दो तीन चार पेज भी लिख सकते हैं। आपको आपके मन से बात करना है। आप ऐसा समझ लीजिए, जब Diary लिखेंगे, Diary को आप अपना बेस्ट फ्रेंड समझिए। जब भी आप बेस्ट फ्रेंड समझेंगे तो आप Diary में आपके मन का बात कर सकते हैं। Diary लिखने का फ़ायदा क्या होता है, जब भी आप उदास हो, आप अपनी बातें बता सकते हो Diary को, लिख सकते हो Diary में। और दिन में हो या आपकी जो पिछला साल था, पिछला दिन था, पिछला महीना था, उस समय आपने क्या-क्या गलत किया है, उस विषय पर आप Diary देखकर खुद को सुधार सकते हो। आपके भविष्य को सुधारने के लिए आप अपनी गलतियों को सुधार सकती हो। ये सब चीज़ का साक्षी Diary दे सकता है। आप अपना बेस्ट फ्रेंड Diary को बनाए। आजकल एक ऐसा दौर है जिस दौर में हम किसी पर भी विश्वास नहीं कर सकते। अगर विश्वास करना है तो आप Diary को कीजिए। एक बात है ना, आप जब भी अपनी मन का बात किसी और से बताएंगे तो वो कहीं ना कहीं, कभी ना कभी जाके किसी और को बताएंगे। एक कहावत है, अपना बेस्ट फ्रेंड का भी अपना एक बेस्ट फ्रेंड होता है। जो आपका बेस्ट फ्रेंड है उनका बेस्ट फ्रेंड आप नहीं हो, ये बात हंड्रेड परसेंट सही है। इसीलिए जब भी मौका मिलेगा वो तो आपसे बदला लेगा या आपकी बातें जो सीक्रेट था आपका वो किसी और को बताएगा। इसीलिए Diary को आप बेस्ट फ्रेंड बनाओ, ज़िंदगी में कभी अफसोस नहीं करोगे, इससे नुकसान नहीं होगा, ज़्यादा से ज़्यादा आपको फ़ायदा मिलेगा। जो भी हो, मैं और एक एंट्री कर रहा हूँ उधर, जैसे कि third January 2019 Wednesday 11 PM. Dear diary, I felt very happy today as my art teacher had selected me for an on-the-spot drawing competition in our school and I stood first in the com- competition. I received many compliments from my friends, teachers and my parents. I got a medal, a trophy, a certificate and rupees 10,000. I was very happy at that time because I was thinking of buying some sports equipment with that money. It was really a remarkable day for me. Good night. आपका नाम लिख दीजिए। अगर इस तरह से दिन में जो बीता हो या हफ्ते में जो बीता हो, आजकल के बिजी स्टूडेंट भी बिजी है, आप भी बिजी हो, तो कहीं ना कहीं Daily Diary Entry करना मुश्किल हो जाता है, नामुमकिन सा बन जाता है। इसीलिए आपके जीवन में जो भी पॉइंट हो, मेन टॉपिक्स हो, आपके साथ जो कुछ हुआ हो, जो आपको याद रखना है, या ऐसा कुछ हुआ है जिसने आपको लोनली फील कराया है या आपको डीमोटिवेट किया है, आपका मॉरलिटी डाउन किया है, तब भी आप Diary Entry कीजिए। चाहे तीन चार दिन में हो, ए वीक में हो या मंथ में हो, आप Diary लिखिए, इससे आपको बहुत फायदा होने वाला है। Thank you, आगे मिलते हैं, धन्यवाद।